राश्पती सीची दोनों देशों के मंत्रीगाण एवं डेलिगेट्स मीडिया के साथ ही होगा। सबसे पहले तो मैं राश्पती सीची और उनके डेलिगेशन का भारत मैं हार्दिक स्वागत करना चाहूँगा। राश्पती सीची कल हमारे गणत्र दिवस हमारों में मुख्य अतिजी की रुप में शामील हो रही है। यह पूरे भारत के लिए सम्मान और हर्ष का विशा है। मुझे इस बात की भी खुशी है कि इजीप की एक सैन्य टुकडी भी हमारे गणत्र दिवस में भाग लेकर के परेड की शोभा बढ़ा रही है। फ्रेंट्स भारत और मिस्त्र विश्वकी सबसे पुरानी सप्वेताओं में से हैं। हमारे बीच कई हजारों वर्ष का अनवरत नाता रहा है। चार हजार वर्षों जे पहले गुजरात के लोथल पोर्ट के मादम से मिस्त्र के साथ व्यापार होता था। और विश्व में विभिन्न परिवर्तनों के बावजूत हमारे समंदों में एक स्थीरता रही हैं। और हमारा सहयोग निरंतर सुद्रड रहा है। पिछले कुछ वर्षों में हमारी आपसी सहयोग में और गहराया है। और मैं इसका बहुत बड़ा स्रेक मेरे मित्र राखपती सी सी के कुशन लेतरुतों को देना चाहूँगा। इस वर्ष भारत ने अपनी जीट्वेंटी अत्रेक्ता के दोना इजिप्त को अतिती देश के रुप में आमंत्र किया है। जो हमारी विशेश मित्रता को दर्साता है। फ्रेंट्स अरब सागर के एक छोर पर भारत है तो दूसरी और इजीप्ता है। दोनों देशों के बीच सामरिक समनवय पूरे एक शेत्र में शांती और समृत्य के लिए मददगार होगा। इसलिए आज की बैटक में राश्पती सीसी और मैंने हमारी द्विपक्षिय भागेदारी को स्ट्रेजिक पार्टरिशिप के स्थर पर ले जाने का निर्णे लिया है। हमने ताय किया है कि भारत इजिप्ट स्ट्रेजिक पार्टरिशिप पे दाहत हम राजलितिक, सुरक्षा, हार्थिक एवं वैज्ञानिक शेत्रों में और अधिक व्यापक सहयोग का लोंग टम दाचा विक्सित करेंगे। भारत और इजिप्ट दुनिया भर में हो रहें आतंगवाद के पसार से चिंतित हैं। हम एकमत है कि आतंगवाद मानवता के लिए सबसे गंबीर सुरक्षा खत्रा है। दोनों देश इस बात पर भी सैमत है कि क्रॉस बॉर्डर टर्रिजम को समाप्त करने के लिए ठोश कारेवाई आवशक है। और इसके लिए हम साथ मिलकर अंतराच्य समुदाय को सचेत करने का प्रहत्त करते रहेंगे। हमारे बीच सुरक्षा एवं रक्षा सहयोग बढाने की भी अपार संभावना है। पिछले कुछ वर्सों में हमारी सेनाओं के बीच जॉइन एक्सराइज ट्रेनिंग एवं केपिसिटी बिलिंग के कारियों में उलेखनी बढ़ोत्री हुई है। हमने आज की बैटक में अपने रक्षा उद्योगों के बीच सहयोग को और मद्बूत करने और काउंटर टर्रिजम संबंदी सूचना इवं मिंटलिजन्स का आदान प्रदान बढ़ाने का भी दिन्ने लिया है। एक्स्ट्रेमिस्ट विचारधारां तता रेडिकलाजेशन को फैलाने के लिए साइबर स्पेस का दुर्प्योग एक बढ़ता हुआ संकट है। इसके खिलाब भी हम सहयोग बढ़ाएंगे। फ्रेंड्स, कोविन महामारी के दौरां हमने हेल्थ केर इंफ्रसेक्टर तता ग्लोबल सप्लाई चेंज पर जो दुष्प्रभाव पड़े हैं, उसको करीब से देखा है। राश्प्रती सीसी और मैं इस चनौति पूर्ण काल में निटकर संगपर्क में रहें और देनों देशों के अवशक्ता के समाएं एक दूसरे को तत्काल सहायता भेजी। आज हमने कोवीड और उसके बाद यूक्रेन संगर्ज के कारण प्रभावित हुए फूड और फार्मा सप्नाई चेंज को उस पर भी मजबूत करने के दिशा में प्यापक चर्चा की हैं। हम इन शेत्रों में आपसी निवेश और व्यापार बढ़ाने की अवशक्ता पर भी सहमत हुए हैं। सुनिश्चित करने के प्रयासों के लिए हम इजिप्त की सरहना करते हैं। संयुत राष्ट तथा अन्य आंतराष्टे फोरम में भारत और इजिप्त का लंबा और बहतरिन से योग रहा है। हम दोनों ही अन्तराष्टे विवादों के समाधान के लिए डिप्लोमसी और डायलोग की अवशक्ता पर भी सहमत है। मैं एक बार फिर आपका और आपके डेलिगेशन का भारत में रदय पूरवक स्वागत करता है। मैं आपको और इजिप्त के लोगों को नए शाल की सुबकामनाई भी देता हूं। बहुत पहुत धन्यवादुश।